हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूं, गीत नया गाता हूं।
बीजेपी सरकार का एक साल पूरा होने पर बड़ा कार्यक्रम हुआ। एक साल पहले मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार की सत्ता से विदाई के बाद शिवराज सिंह चौहान ने 23 मार्च को चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। लेकिन इस बार स्थिति उनकी पिछली तीन पारियों जैसी नहीं थी। इस बार ताज कांटों भरा था। एक तरफ सियासी झंझावात थे तो दूसरी तरफ कोरोना महामारी की चुनौती। लेकिन शिवराज ने इस एक साल में हार नहीं मानी। कोरोना महामारी से पूरी दमखम से लड़ाई लड़ी और ये जारी है। उपचुनाव में टेम्परेरी सरकार को परमानेंट किया। congress छोड़कर बीजेपी में आए सिंधिया और उनके समर्थकों के साथ पार्टी नेताओं का बैलेंस बनाए रखा। इसके साथ ही वो 2018 की खामियों को भी पाट रहे हैं।
कुल मिला के एक साल में किसानों के खाते में गया अट्ठासी हजार आठ सौ तेरह करोड़ रुपया। क्या कोई कल्पना कर सकता था? और अभी भी चिंता मत करना। और ये, ये भी कोरोना काल में जब पैसा का आता पता नहीं था। मुझे कहते हो खुशी है कि हमारे जो छोटे उद्योग हैं, एमएसएमई मतलब लघु और कुटीर उद्योग, अगले महीने 1800 से ज्यादा कारखानों का उद्घाटन एक साथ करेंगे हम, एक साथ।
पिछली बार सत्ता में पिछड़ने के बाद उनकी लोकप्रिय छवि को गहरा धक्का लगा था, लेकिन इससे उन्होंने बड़ा सबक लिया, जो उनके शासन करने के तरीके और नीतियों में झलक रहा है। वो एक तरफ सुशासन की छाप छोड़ने को आतुर दिखते हैं तो दूसरी तरफ पार्टी के राजनीतिक राष्ट्रवाद और सांस्कृतिक एजेंडे पर तेजी से अमल कर रहे हैं। प्रदेश में लव जिहाद की घटनाएं सीमित है, बावजूद इसके उनकी सरकार ने इसके खिलाफ सख्त कानून बनाने में देरी नहीं की। माफिया भी उनके निशाने पर है।
ये किसी भी तरह के माफिया हो, भू माफिया, शराब माफिया, अवैध खनन वाले माफिया, चिटफंड कंपनी के माफिया, सहकारिता माफिया, इनके खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। जो सज-, जो जनता को कष्ट पहुंचाते हैं, उनको दंड देना राजधर्म है और उस धर्म का हम पालन करेंगे।
मगर शिवराज और बीजेपी के एक साल के काम की विपक्ष अपने नजरिए से व्याख्या करता है।
भारतीय जनता पार्टी तो किसी चीज में भी सेलिब्रेशन कर लेगी कि उनको तो ये नाटक नौटंकी करनी है, किस तरह जनता का ध्यान मोड़ा जाए, किस तरह जनता को गुमराह किया जाए। भारतीय जनता पार्टी जब राष्ट्रवाद की बात करती है, ये तो एक मजाक होता है कि ऐसी पार्टी जो एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी का नाम ना ले पाए, ये भारतीय जनता पार्टी का इतिहास है।
शिवराज के अंदाज पर विपक्ष का अपना पक्ष है, लेकिन याद करें 2003 को, जब उमा भारती की आंधी में 10 साल की digvijay सरकार चलती बनी, मगर कुछ ही महीनों बाद उमा को भी इस्तीफा देना पड़ा। फिर बाबूलाल गौर आए, लेकिन पार्टी में अंदरूनी उठापटक ऐसी मची कि उनसे भी 15 महीनों में ही इस्तीफा ले लिया गया। दो साल के भीतर प्रदेश में दो मुख्यमंत्री बदल दिए गए। ऐसे में पार्टी ने शिवराज पर भरोसा जताया और उसके बाद वो लगातार हाईकमान की पसंद बने हुए हैं। पिछले मार्च के महीने में जब पार्टी को एक क्राइसिस मैनेजर की दरकार थी, तब कोई दूसरा चेहरा पार्टी को नहीं दिखा। शिवराज ही हाईकमान की पसंद बने। फिलहाल आगे के हालात यही कहते हैं कि 2023 तक वो ही पार्टी के क्राइसिस मैनेजर होंगे। Bureau report, Bansal news.
नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है बीजेपी के क्राइसिस मैनेजर। पीछे ले जाऊंगा आपको, थोड़ा पीछे ले जाऊंगा। 2005 हड़बड़ी मची हुई है बीजेपी में, क्योंकि तीन चौथाई बहुमत, लेकिन उसके बाद हुबली कांड और उमा भारती जी मुख्यमंत्री पद छोड़ देती हैं और उसके बाद आते हैं बाबूलाल गौर। बाबूलाल गौर भी एक साल भी पूरा नहीं कर पाते हैं कि फिर हड़बड़ी मचती है और बाबूलाल गौर जी की विदाई भी तय हो जाती है। प्रमोद महाजन जी स्वर्गीय, अरुण जेटली जी स्वर्गीय, ये नेता आते हैं क्योंकि क्राइसिस मैनेजमेंट करना होता है और इस समय चुनना होता है एक ऐसे नेता को जो मध्य प्रदेश की बीजेपी की सरकार की न सिर्फ बागडोर को थामे बल्कि एक ऐसी मजबूती से आगे बढ़ाए कि सत्ता और संगठन दोनों में बीजेपी का दबदबा बने। जब नाम आता है शिवराज सिंह चौहान का तो लोग चौंकते हैं, आपस में इशारों इशारों में या खुलकर भी बात करते हैं कि भैया जे का होगा वो, यार शिवराज जी हैं तो अच्छे लेकिन सरल बहुत आते, तो कैसे होगा? और लोग यही सोचते रहे और ये सिलसिला चलता रहा 2008 तक। कुछ बड़े आरोप भी लगते हैं, तमाम चीजें भी होती हैं, लेकिन शिवराज जी अपने शांत सहज सरल स्वभाव से आरोपों का जवाब देते हुए अपने मित्र अपने आलोचकों को साथ लेकर आगे बढ़ते हैं और 2008 का नतीजा चौंकाता है। इस समय केंद्र में एनडीए की सरकार है, लेकिन मध्य प्रदेश में भी बीजेपी की सरकार है, लेकिन उस समय स्थिति मुख्तलिफ थी, भिन्न थी और उस काल में भी शिवराज जी ने बहुत बेहतर तरीके से केंद्र के नेताओं का, कमलनाथ जी हों चाहे केंद्रीय मंत्री या तमाम जो दूसरे congress के बड़े नेता थे, जयराम रमेश जी मुझे याद आते हैं, सबका बेहतरीन इस्तेमाल किया। फिर 2020 में आइए, एक मुख्यमंत्री हटते हैं, विश्वास खोने की बात आरोप लगता है, जो भी घटनाक्रम बना आपसे हमसे छिपा नहीं है, लेकिन अब की बार फिर नाम आता है तो पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व तो यही सोचता है कि नहीं, क्राइसिस मैनेजमेंट में तो शिवराज जी का हाथ बड़ा मजबूत है। संकट की स्थितियां उनसे शिवराज जी अच्छे से निपटते हैं और जूझते हैं। कारण क्या है? विनम्रता, सबको साथ लेकर चलना। और यही वजह है कि न सिर्फ 22 मेहमानों का स्वागत करना, क्योंकि ये तब तब ये कहा जा रहा था 2020 में, भैया संभालना बहुत कठिन है, नहीं हो पाएगा भाई साहब, बीजेपी के लोग दुखी हैं, दीपक जोशी जी क्या कहेंगे, अजय विश्नोई जी क्या करेंगे, तमाम बड़े नेताओं की बातें थी, लेकिन वो सब कुछ भी ठीक हो गया। कोरोना से निपटते हुए शिवराज एक साल बिता चुके हैं और फिर जूझ रहे हैं कोरोना से, लेकिन उनका भरोसा है, जगह जगह वो गोल घेरे बना रहे हैं, मास्क ठीक कर रहे हैं, मास्क पहना रहे हैं। ये शिवराज का अपना अंदाज है, उनका अपना स्टाइल है, आप इसको चाहे जिस नज़रिए से देखें, लेकिन यही उनकी ताकत है और यही उनकी स्ट्रेंथ है। ये उनके प्रशंसक भी मानते हैं और उनके आलोचक भी मानते हैं। आज एक बार हम फिर इस विषय पर बात करेंगे। विषय मौजू है क्योंकि एक साल सत्ता में शिवराज सिंह चौहान पूरे कर रहे हैं। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिल लीजिए। हमारे साथ हैं, मेरे भोपाल स्टूडियो की बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी के युवा नेता, राष्ट्रीय स्तर पर टीवी पैनलिस्ट, नागरिक नागरिक आपूर्ति निगम के पूर्व चेयरमैन डॉक्टर हितेश वाजपेयी, बहुत स्वागत करता हूं। हमारे साथ हैं पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष, congress के वरिष्ठ नेता जेपी धनोपिया जी। मुद्रा गंभीर है उनकी, लेकिन मत समझिए, बहुत खुश मिजाज, गंभीर और ठहाके लगाने वाले व्यक्ति हैं। सोच रहे होंगे कि हाँ शायद कुछ इसी तरह का नेतृत्व तो हमारी तरफ भी हो। अगर मैं कुफ्र नहीं बोल रहा हूं सर तो खंडन कर दीजिएगा, कुफ्र बोल रहा हूं तो अगर कुछ गलत बोल रहा हूं तो खंडन कर दीजिएगा मेरा। हम लोग कई बार स्लिप कर जाते हैं सर जुबान, तो क्षमा चाहूंगा जी। और डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा हमारे साथ ग्वालियर से जुड़ रहे हैं, उनका भी मैं बहुत स्वागत करता हूं। सबसे पहले आज मैं विपक्ष की तरफ से ही शुरुआत करता हूं, मौका उन्हीं का है। आ, सबसे पहले जेपी धनोपिया जी के लिए भी, क्योंकि मैं जानता हूं कि वो सच बोलते हैं, अपने धर्म का निर्वाह करते हुए भी चीज़ों को छिपाते नहीं हैं। बधाई तो देना चाहेंगे धनोपिया साहब आज आप?
नहीं जी, इसमें कोई दो मत नहीं है कि आदरणीय शिवराज सिंह चौहान साहब ने आज मुख्यमंत्री चौथी बार बन के एक रिकॉर्ड बनाया और एक साल पूरा किया। निश्चित रूप से बधाई के पात्र हैं वो।
जी।
मैं हमेशा कहता हूं, आज फिर आपके माध्यम से कहता हूं, as a individual person I like Shivraj Singh Chauhan, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, लेकिन एज ए मुख्यमंत्री कहीं ना कहीं प्रशासनिक व्यवस्थाओं को सारी चीजों को देखने के बाद लगता है कि वो उलझे हुए इंसान हैं, वो खुद इतनी घोषणाएं करते हैं, इतनी बातें होती हैं कि बहुत सी चीजें आई और गई हो जाती हैं।
हम्म। hmm. हम्म।
निश्चित रूप से एक मुख्यमंत्री के रूप में तो आप जितना बोले मैं उतना उनके खिलाफ बोलने के लिए पोजीशन में हूँ, लेकिन एज ए शिवराज सिंह चौहान मैं समझता हूँ कि शायद खिलाफ बोलने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है उनके लिए।
हम्म।
आ, मैं आपको आपके इस जेस्चर को अप्रिशिएट करूंगा धनोपिया साहब, क्योंकि ये आज की राजनीति में, माफ़ कीजिएगा, बीजेपी हो, congress हो या तमाम पॉलिटिकल पार्टी हो, ये जेस्चर बहुत कमज़ोर पड़ रहा है और ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि अपने राजनीतिक धर्म का निर्वाह ये कहकर नहीं निभाया जा सकता है कि आप अगर किसी अपने नेता के बारे में कोई राय अच्छी रखते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है। और ये इस देश की परंपरा है जो नेहरू जी ने भी निभाई है, लोहिया जी ने भी निभाई है, अटल जी ने भी निभाई है, नरसिम्हा राव जी ने भी निभाई है और मुख्य प्रधानमंत्री मोदी जी भी निभा रहे हैं। जब गुलाम नबी आज़ाद जी के जाने पर, और मुझे अच्छा लगा था वो दृश्य, बहुत अच्छा लगा कि आंखों में आंसू भरकर उन्होंने कहा कि इस व्यक्ति को मैं कभी विस्मृत नहीं कर पाऊंगा। डॉक्टर सत्यप्रकाश, आप किस तरह देखते हैं क्राइसिस मैनेजर shivraj, कितने सहमत और क्या जोड़ेंगे इसमें? जी जी
जी शरद जी, एक्चुअली आज जो इशू है वो बहुत इंपॉर्टेंट इशू है मध्य प्रदेश के लिए।
हम्म
2020 की मैं बात करूं, पूरा हिस्ट्री आपने बता दी है shivraj जी की सिंस 2005 5 नवंबर से, लेकिन 2020 की मैं बात करूं, एक मध्य बीजेपी में एक फिर एक क्राइसिस आया जब मध्य प्रदेश में एक राजनीतिक हलचल आया कि कौन मुख्यमंत्री होगा बीजेपी का, तो एक क्राइसिस बीजेपी में था।
हम्म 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 हम्म
लेकिन shivraj has his image as an independent leader in BJP.
hmm हम्म
आपको बताऊं कि मध्य, मध्य प्रदेश के अलावा जितने भी shivraj के समान फेसेस हैं वो कहीं ना कहीं सेंट्रल लीडरशिप के कारण फेमस हैं, बहुत सारे फेस। लेकिन shivraj जी एक ऐसी इमेज है मध्य प्रदेश या देश में जो अपनी स्वयं की इमेज रखते हैं। 2014 में जब सेंट्रल लीडरशिप पावर में आई बीजेपी की, यानी कि गवर्नमेंट बनी सेंटर में, लेकिन shivraj उस चौ-, 2014 के बाद अपनी इमेज को उन्होंने बिल्डअप नहीं किया मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में उनकी इमेज 2005 के कुछ सालों बाद ही एक मजबूत लीडर के रूप में उभरी और उन्होंने प्रदेश को एक ऐसे मुकाम पर लाए।
हम्म
कई क्राइसिस आए। 2020 का जो क्राइसिस था उस समय ये लगता था कि shivraj जी रिपीट होंगे चौथी बार या नहीं होंगे, लेकिन सेंट्रल लीडरशिप के सामने एक मजबूरी पैदा की। वो उनका एक एक्सपीरियंस था, उनकी मध्य प्रदेश में जो पब्लिक में जो इन्फ्लुएंस थी वो कई कारण था जिसके कारण उनको सेंट्रल लीडरशिप ने चौथी बार लिया।
हम्म
अब रही सही बात, इस क्राइसिस में बहुत सारे लीडर्स को कैसे सेटिस्फाइड किया जाए। एक दूसरे व्यक्ति जो congress से आए, बहुत सारे लीडर्स आए जिनको एक आइडियोलॉजी के साथ जोड़ना और बैलेंसिंग करना एक चैलेंज था, लेकिन उस चैलेंज की क्राइसिस को उन्होंने कितना सॉफ्टली डिसॉल्व कर दिया, ये वाकई उनकी एक्सपीरियंस और उनकी लीडरशिप की कहीं ना कहीं तारीफ करना पड़ेगी। और आज वो एक साल जो पूरा किया है वो क्राइसिस, आप देखिए कि कोरोना के काल में दोबारा रिपीट कर रहा है, मध्य प्रदेश को ऐसी परिस्थिति से उबार कर एक प्लेटफॉर्म, एक ऐसा प्लेटफॉर्म पर लाना जहां एक डेवलपिंग प्रदेश के रूप में मध्य प्रदेश पर दोबारा आए, उस स्थिति के लिए शिवराज जी ही एक ऐसे काबिल मुख्यमंत्री हैं बीजेपी के अंदर। मुझे नहीं लगता, मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मैंने बहुत सारे बीजेपी लीडर मध्य प्रदेश में देखे हैं, लेकिन शिवराज जो इमेज रखते हैं पब्लिक में, वो आज भी कोई दूसरा लीडर अभी तक तो नहीं उभरा है। अब भविष्य के गर्त में है, कोई आ जाए, लेकिन शिवराज एक ऐसा चेहरा है जो वास्तव में मध्य प्रदेश में जब भी बीजेपी के अंदर क्या कोई क्राइसिस आया हो, उसको उन्होंने इजीली डिसॉल्व किया और हमेशा एक मजबूत लीडर के रूप में उभरे हैं।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर। जी जी। हम्म। ये आपने बड़ी अच्छी बात कही कि क्राइसिस बीजेपी के लिए भी था, congress के लिए तो बहुत बड़ा क्राइसिस था ही, लेकिन एक क्राइसिस बीजेपी के लिए था।
जी।
और ये एक साल जो सत्ता में पूरा हुआ है, आप ये भी याद रखिए कि ये एक साल, ये वर्षगांठ उस प्रयोग और उस गठबंधन की भी एक साल पूरे होने की है कि एक भी बर्तन नहीं खड़का है सर। आप याद कर लीजिए, आपको कोई नाम याद आ जाए कि इन्होंने नाराज होकर कहा है, इमरती देवी नाराज हो गई, गोविंद सिंह राजपूत जी दुखी हो गए, सिलावट जी नाराज हो गए, उन्होंने कह दिया कि मजा नहीं आ रहा है, हमसे गलती हो गई है शायद, या बीजेपी के बड़े नेता जिनकी सीटों पर ये चुनाव जीते हैं, congress के नेता जो अब बीजेपी के नेता हैं, उन्होंने नाराजगी जाहिर की और नहीं सर। तो ये गठबंधन भी जो है ये भी बिना क्राइसिस के आगे बढ़ा। डॉक्टर वाजपेयी
देखिए, दो तीन चार बातें। पहले तो धनुपिया जी का मैं धन्यवाद देता हूँ पार्टी की ओर से कि उन्होंने एक सदाशयता हमारे प्रति रखी, हमारे नेता के प्रति रखी और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के प्रति रखी, और इसके लिए वाकई में हम तहे दिल से उनका धन्यवाद अदा करते हैं। दो तीन बातें आपके इस कार्यक्रम से मैच होती हुई मुझे भी याद आ रही हैं शरद जी, तो मैं उनको ज़रूर रखना चाहूँगा।
हम्म,
पहली चीज़ तो मेरा ऐसा मानना है, क्योंकि हमने भी सात आठ चुनाव सक्रिय रूप से लड़ाते हुए, आप तो जानते ही हैं, लगभग हमारे हो गए विधानसभा लोकसभा मिलाकर, तो हमने एक चीज़ को ऑब्जर्व किया है कि he is one of the tallest leader in BJP Madhya Pradesh को, जिसमें वो सबको समा लेते हैं, एक तो, और दूसरा निर्गुट है, मतलब आप ये नहीं कह सकते कि भाई उनका कोई गुट है।
जी। हम्म, hmm, हम्म, जी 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 हम्म हम्म हम्म
अब इसको आप कमजोरी मान लीजिए, आरोप लगा लीजिए, एक बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूँ कि राजनीति में इससे परे कोई रह नहीं पाता है आसानी से।
जी जी जी
आ, कुछ ना कुछ मित्र मंडल, जैसे आप हमारे मित्र हैं ऐसा सब लोग कहते हैं, धनुपिया जी मुस्कुरा सकते हैं <laughs> लेकिन शिवराज जी को आप
<laughs>
हमारे मित्र भी हैं भाई।
बिल्कुल, नहीं नहीं नहीं, आप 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 आपके बिल्कुल सर, आपके मित्र क्या आपके अनुज हैं और हमेशा रहेंगे।
<laughs> तो एग्जैक्टली एग्जैक्टली लेकिन राजनीति में पंद्रह साल साहब ऐसे रहना जिसमें आप एक गुट से नहीं पहचाने जाते हैं, ये एक बहुत बड़ा नैतिक बल देता है।
जी जी। हम्म हम्म
दूसरा मैं शरद जी बोलूँगा, देखिए धनोपिया जी हमको कोई भी अवसर ऐसा नहीं देते हैं जब हमसे प्रशासनिक हमारे शासन में गलती हो और उसको धनोपिया जी छोड़ दें, उनका दायित्व भी है।
हम्म हम्म
मैं सबसे बड़ी प्रशासनिक त्रुटि को लेकर चलता हूँ, जैसे हम व्यापम के मामले को लें। साहब, उस आदमी ने कठिन था साहब, वो समय हमने बहुत, आपने भी देखा है, कठिन था। देखिए, सबसे कठिन काम होता है, मैं तो डॉक्टर भी हूँ साहब, अपने शरीर पर सर्जरी करना शरद जी सबसे कठिन काम होता है कि आप ही प्रशासनिक मुखिया हो और आपके नोटिस में आता है कि यहाँ इतनी बड़ी गड़बड़ हुई है, आप उसको निगल के मुंह फेर के नहीं जा सकते शरद जी।
हम्म।
यदि आप वाकई में पब्लिक इंटरेस्ट में काम कर रहे हैं, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा साहब, आप इसकी आलोचना कर सकते हैं, विपक्ष करेगा क्योंकि आपके राज्य में हुआ है, लेकिन निकाल के उन्होंने, it was a very bloody surgery, सब जानते हैं, मैं उसमें अंदर नहीं जाना चाहता, निकाल के फेंक दिया उन्होंने। ऐसे कोई भी विषय आए हों, उन्होंने समझौता नहीं किया। मुझे बहुत अच्छे से कई विषय, चूंकि मैं चेयरमैन रहा तो उस दौरान भी उनसे इंटरेक्शन क्या है आप तो जानते हैं निजी रूप से। रात को साहब दस साढ़े दस बजे बात हो रही है, आ, मैसेज छोड़ा है, फ़ोन आता है उनका, तो नहीं बोले यार, मैंने कहा भाई साहब अपन सुबह इसकी एफ आई आर कर देंगे। बोले नहीं, बोले ऐसा करो मैं डीजीपी से बात करता हूँ, रात को ही करो। साढ़े ग्यारह बजे हमने उस अनियमितता की एफ आई आर करी है सर, और सुबह तक तो कार्रवाई हो गई थी। तो मुझे लगता है कि मैंने उनको कभी ये समझौता करते नहीं देखा कि कहीं पर यदि कोई चीज़ समझ में आ गई है कि सिस्टम में प्रशासनिक कोई गड़बड़ दिख रही है तो उस पर समझौता नहीं करना। और यही कारण है, दो तीन चार और भी मैं बता सकता हूँ, नैतिक बल साहब कभी आप नहीं सुनोगे उनके ऊपर किसी चरित्र को लेके कोई आरोप। राजनीति में सर रोज देख रहे हैं आप शरद जी, मैं बहुत बड़ी बात फिर आपके सामने, बहुत मूर्धन्य लोग हैं, सीनियर लोग हैं, आप हो गए, हर्षवर्धन जी हो गए, धनोपिया जी स्वयं हो गए, और जैसे धनोपिया जी का चमकदार चरित्र है साहब, चालीस साल से हम देख रहे हैं इनको, तीस साल से ऊपर से तो हम जवानी में देख रहे हैं, एक आरोप नहीं।
बिल्कुल ठीक कहा आपने जी। हम्म।
तो आप सोचिए शीर्ष पद पर बैठा ऐसा व्यक्ति, जबकि राजनीति में हम रोज कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ किसी के बारे में सुनते हैं, बेदाग, कोई नहीं कह सकता कि साहब किसी भी रूप से उन्होंने कहीं इस प्रकार का, क्योंकि साहब character is lost and everything is lost.
हम्म हम्म।
ये राजनीति की सबसे बड़ी क्राइसिस है जिसको राजनेताओं को समझना होगा। तो मुझे लगता है आने वाली पीढ़ी के लिए ये दो तीन बातें, चार बातें उनके जो चरित्र की हैं वो बहुत ठोस हैं, और इसीलिए मैं आगे का भविष्य भी उनका बहुत उज्जवल देखता हूँ शरद जी। और जो लेकिन क्राइसिस मैनेजर की बात कही है, मैं ज़रूर इसमें कहना चाहूँगा कि जितने वो सरलता से चीज़ों को लेते हैं, राजनीति उतनी सरल होती नहीं है शरद जी। तो शायद कुछ किलेबंदी करना चाहिए जिससे हम धनोपिया जी के बाणों को प्रॉपरली <laughs> डील कर सकें और उसको पॉलिटिकली डील कर सकें। ये ज़रूर हम महसूस करते हैं, कभी-कभी विषयों को लेके वो ज़्यादा सरल हो जाते हैं।
ये कभी-कभी मैं समझता हूँ कि हालांकि लोग तो अब उनको समझने लगे, आप लोग भी समझते हैं तो उसको अन्यथा नहीं लेते हैं, लेकिन कभी-कभी वो चुनौती बनती है। हमने 18 में देखा है और इसीलिए 18 में हमको मतों की संख्या कम नहीं हुई। शरद जी, यदि मतों की संख्या कम हो जाती ना तो फिर भी हमारा मॉरल टूटता कि हमने लोगों का मत खोया है, लेकिन मतों की संख्या बल्कि हमको यदि हम दलगत रूप से देखें तो congress से अधिक रही। हाँ, स्ट्रेटेजिक रूप से जो मैंने बताया ना, उनकी कुछ सहजता सरलता रही, कुछ सीटों में हम लोग और या तो काम कर सकते थे या कुछ सोच सकते थे, वो, वो नहीं कर पाए। और अब वो इस बार लेकिन मुस्तैद और मुझे लगता है इन सभी चैलेंजेस के लिए तैयार हैं।
चलिए चलिए,
और 23 में हम पुराने सभी 18 को तो भुला ही देंगे साहब, ये तो तय बात है।
आपने भी बड़ी बेबाकी से और मुझे लगता है कि एक बड़ा खुला हुआ एक प्रस्तुतिकरण यहाँ किया है जो बहुत अच्छा लगता है राजनीतिक मंच पर, जहाँ एक ही जैसी बातें होती हैं, एक ही लाइन बार बार फॉलो की जाती है और उसी लाइन पर अटक कर हम रह जाते हैं। इसीलिए कई बार लोग कहते हैं कि पॉलिटिकल डिबेट्स या पॉलिटिकल संवाद बड़े नीरस हो जाते हैं, माफ़ कीजिएगा, लेकिन आज की बातचीत अलग दिशा में है। ये बिल्कुल इससे मैं सहमत हो सकता हूँ कि shivraj जी की सरलता कई बार चुनौती बनती है, लेकिन यही सरलता उनका हथियार भी बहुत बड़ा है। हथियार शब्द अगर सरलता के साथ ठीक ना लगे, लेकिन मानिए, हाँ बिल्कुल, क्योंकि आपको कई बार उस बॉडी लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं होती, आप अपनी सहजता से बड़े-बड़े फैसले करते हैं और उन्होंने बड़ी कीमतें भी चुकाई हैं।
नैतिकता बहुत कद्दावर शील्ड होती है एग्जैक्टली।
कई बड़े फ्रंट पर उन्होंने, कई बार हम राजनेताओं के प्रति बड़े आलोचक होते हैं साहब, ये सच बात है, वो बड़ी भारी कीमत चुकाते हैं, जैसे हम पत्रकार भी चुकाते हैं कि लोग ये मानते ही हैं कि आप स्वाभाविक रूप से कुछ अनिवार्य बुराइयों से घिरे ही होंगे। बहरहाल अब मैं मौका फिर विपक्ष की तरफ है, धनोपिया साहब कुछ और पक्ष पर आ सकते हैं जो उनका अधिकार है और उन्हें आना ही चाहिए। जी धनोपिया साहब।
Welcome sir.
देखिए शरद जी, निश्चित रूप से आज की जो आपकी हेडिंग है क्राइसिस मैनेजर बीजेपी, ये बिल्कुल एक अलग पार्टी का अपना मुद्दा है और उसी की बात आप कर रहे हैं।
हम्म,
और मैं भी समझता हूँ भारतीय जनता पार्टी में बहुत ऐसे बड़े नेता नहीं है जो कम से कम shivraj जी के कद के हों, लेकिन shivraj जी के तौर पे अगर आप देखें तो उनकी भी अपनी एक कहीं ना कहीं बहुत सी कमियां हैं, बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जो अपने आप में लगता है कहीं ना कहीं वो एक इवेंट मैनेजमेंट के तौर पर ज्यादा विश्वास करते हैं, वो हर काम को इवेंट के रूप में करते हैं, छोटा काम हो बड़ा काम हो कोई भी काम हो। एक साल हुआ है, आज आप देखिए सारे अखबार और विज्ञापन भरे पड़े हुए हैं। भाई ये सब चीजों में क्या उपलब्धियां हैं? आप कोरोना में आज परेशान हैं, कोरोना की बात को लेकर आप चल रहे हैं, कोरोना का करना चाहिए, कोरोना में इलाज के लिए लोगों के लिए नहीं है। आपने कोविड सेंटर जितने से सारे बंद कर दिए गए हैं, लोगों को वैक्सीन की वो नहीं हो पा रही है, लोग प्रॉपर वैक्सीन लगवाने नहीं जा पा रहे हैं, और आप इस तरह के काम कर रहे हैं जो सिर्फ नाम के लिए होते हैं।
नहीं नहीं, वैक्सीन उपलब्ध है सर।
तो मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं जो चूंकि सब्जेक्ट आपका अलग है, मैं इस सब्जेक्ट पर ही रहना चाहता हूँ, लेकिन बात यह है, मैंने फिर कहा ना कि मुख्यमंत्री के तौर पर उनके साथ जो सलाहकार मंडल के लोग हैं वो उन्हें हमेशा एक ही चीज बोलते हैं कि आप तो घोषणाएं करते रहिए और अपनी इमेज बनाते रहिए। आज घोषणाओं के नाम पर इसमें कोई दमत नहीं है, लेकिन कितनी घोषणाएं पूरी होती हैं? 2008 का घोषणा पत्र था इनका, हम किसानों के कर्जे पचास हजार रुपए तक के माफ करेंगे, नहीं हो पाए।
2013 घोषणा पत्र था कि सारी नदियों को हम एक साथ जोड़ देंगे, नहीं हो पाए। हम पांच शहरों को पवित्र नगर बनाएंगे, नहीं हो पाए। राम पथ गमन बनाएंगे, नहीं कर पाए।
जी
ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो कहीं पर भी कहीं ना कहीं लगता है कि कहने की बात होती है।
चलिए जी,
20 लाख लोगों को मकान बना के देंगे एक साल में, नहीं हो पाए। दस लाख लोगों को नौकरी देंगे, नहीं दे पाए। तो सारी चीजें आज लगती हैं। आज मध्य प्रदेश के अंदर जो हालात बने हुए हैं,
डॉक्टर वाजपेयी कुछ कहना चाह रहे हैं, सुन लेते हैं।
सर
बेरोजगारी का आलम देखें आप तो कहीं लगता है कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री
जी जी जी
धनुपिया जी, मैं केवल 10 सेकंड।
के तौर पर शिवराज सिंह चौहान वो सब चीजें नहीं मिल पाती हैं, या वो कर नहीं पा रहे हैं, या करने में उनकी कहीं कमी।
जी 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 डॉक्टर वाजपेयी।
धनुपिया जी, आपने एक एजेंडा रखा, बिल्कुल मैं सहमत हूँ, उसमें से बहुत सारी चीज़ें हम हो सकता कह के नहीं कर पाए हूँ, लेकिन सर धनुपिया जी बहुत बड़ी चुनौतियाँ हैं जो उन्होंने की हैं। जैसे कोई राज्य नहीं होगा जिसमें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि यदि 6000 मिल रही है तो उसमें आगे बढ़कर 4000 जोड़ के दे देना, ये मुझे नहीं ध्यान आता कि किसी राज्य ने किया हो। ये मध्य प्रदेश ही है, शिवराज सिंह चौहान ही है, लाडली लक्ष्मी योजना जैसी योजना जो अब पूरे राज्यों में दलगत राजनीति से ऊपर उठकर फॉलो की जा रही है।
तब की घोषणा डॉक्टर साहब अट्ठाईस चुनाव थे विधानसभा के, तब की है ना, तो उसके पीछे मोटिवेट थे, उसके पीछे हमारी मंशा अलग थी।
सर सुन तो लीजिए मेरी सर, छोटी सी बात, मैं
हम मत चुनाव को प्रभावित करने के लिए घोषणा कर रहे थे, अब चूंकि कर चुके तो चलने दीजिए, वो वाली स्थिति आई ना साहब।
धनुपिया साहब 2 मिनट सुन तो लीजिए। सर आपके पंजाब में भी है, भूपेश बघेल साहब भी करिएगा।
कहीं ना कहीं देखिए आपके एजेंडे में नहीं था ये मुद्दा, ये एजेंडा नहीं था, लेकिन आप लोग विधानसभा उपचुनाव में चार हजार रुपए देकर लोगों को कह दिया कि हम आपको पैसा दे रहे हैं, हमारे को वोट दीजिए, तो आपने वोट खरीदी ना एक तरह से।
धनुपिया साहब मेरी एक एक आखिर धनुपिया साहब मैं तो वो बातें कह रहा हूं जो हो गई हैं।
ये तो एक राजनीति अलग तरह की होगी डॉक्टर साहब।
चलिए चलिए चलिए, मैं मौका
धनुपिया साहब
आप इस प्रोजेक्ट पर
दूंगा, आपके पास भी
बस एक
इस हिसाब पर है तो शायद अच्छा है।
पूरा मौका रहेगा
एक
आपके भाजपा में नो डाउट शिवराज जी तरह
धनोपिया साहब, पूरा मौका रहेगा आपके पास, पूरा मौका रहेगा
सर मैं एक
मान लिया कद का कोई नेता नहीं है।
सर, पूरा मौका रहेगा जी।
धनुपिया साहब एक और जैसे मैं उदाहरण बताऊं, जैसे ओला पाला, सर भाजपा के भी मुख्यमंत्री रहे शरद जी, मैं मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मैं किसी को, आप सोचिए ओला पाला तो कस बरसों से हो रहा होगा, सैकड़ों सालों से फसलें खराब हो रही हैं। आप सोचिए कि उनके सामने दुविधा कि मुख्यमंत्री है मनमोहन सिंह जैसे सज्जन व्यक्ति प्रधानमंत्री हैं साहब, अब ऐसे सामने दोनों सज्जन हैं, ऐसे में दुविधा कि मैं उपवास करूं कि आंदोलन करूं कि नहीं करूं, लेकिन ये विषय आपको ध्यान होगा शरद जी, वो उहा पोह के जो
जी।
सुरेश पचौरी जी धरने बैठे थे डॉक्टर साहब, आपको याद हो, सुरेश पचौरी जी कैंसर लेटर लेकर आए थे, आपको ध्यान है नारायण स्वामी यादव चेक लेकर आए थे, चार सौ तेरह करोड़ रुपए की राशि उन्होंने वितरित करवाई थी।
10-12 घंटे थे, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने उस क्राइसिस में से भी गुजर के मनमोहन सिंह जी का सहयोग लेकर ओला पाला को आपदा की सूची में डलवाया।
congress के प्रदेश अध्यक्ष थे आदरणीय सुरेश पचौरी जी, वो धरने बैठे थे रात को बारह बजे, आपको ध्यान हो बीएचयू के सामने।
तो मैं समझता हूं कि उन्होंने केवल ऐसा नहीं है कि आक्रामक विपक्ष के रूप में ही किया, उन्होंने किसानों की इस क्राइसिस को
अप्रिशिएट करिए इस बात के लिए, अपनी यूपी सरकार से पैसा लेकर दिया
चलिए चलिए,
निकालकर कैसे शामिल
था।
मेरे पास वक्त कम है, वक्त कम है, वक्त कम है, मैं डॉक्टर सत्यप्रकाश जी की तरफ चलूंगा।
करना। तो मैं ऐसे कई उदाहरण दे सकता हूं शरद जी जो ऐतिहासिक हैं।
जी डॉक्टर सत्यप्रकाश, एक बड़ा सवाल यह है कि जो राजनीति का लोकाचार है आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। कमलनाथ जी जब बतौर मुख्यमंत्री उन्होंने कमान संभाली तो सवाल उनकी योग्यता पर किसी ने खड़ा नहीं किया, सवाल राजनीति का जो लोकाचार है उस पर उठा।
हमें भी चुनाव में जाना, बिल्कुल ठीक है।
लोगों ने कहा आप अपने सहयोगियों से कैसे मिलते हैं, आप जनता के बीच में कैसे जाते हैं, क्योंकि राजनीति में आपकी योग्यता कितनी भी गहरी क्यों ना हो। मैं पूरे आदर से डॉक्टर मनमोहन सिंह के प्रति यह बात कहूंगा, उनकी योग्यता निर्विवाद है, लेकिन जनता के प्रति वो नहीं जाते हैं, ये उनका भी स्वभाव है। वो वो नहीं उन, वो उनके स्वभाव का हिस्सा नहीं है। वो एक अलग किस्म के टेक्नोक्रेट किस्म के प्रधानमंत्री और राजनेता हैं, लेकिन हम इसके लिए उनकी आलोचना नहीं कर सकते हैं। लेकिन राजनीति में जब आप बड़े पदों पर आते हैं तो लोकाचार की अपेक्षा जनता भी करती है और पार्टी भी करती है। shivraj को इसमें बड़े अच्छे नंबर मिलते हैं कि अगर कोविड है तो कोविड के लिए जो जरूरी चीजें हैं वो तो कर रहे हैं, लेकिन जनता को बार बार मैसेज भी दे रहे हैं कि मैं तो घेरा बनाने पहुंच गया हूं आपके बीच में, जी मैं तो मास्क लगाने पहुंच गया।
पेटलावद की घटना,
इसको आप किस तरह देखते हैं? पेटलावद में विस्फोट हुआ तो तुरंत पहुंच गए, लोग नाराज थे,
सीधे बैठ गए।
जी जी जी
जुलूस निकाल रहे थे, उनके बीच में शामिल हो गए, जबकि सुरक्षा।
सर जी जी
जी बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर सत्यप्रकाश जी बोलिए। हम्म सर जी
जी जी जी शरद जी, एक बात यहाँ कहना होगी
हम्म
कि जो अच्छी चीजें हैं उनकी तारीफ करना चाहिए, चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की गवर्नमेंट हो। शिवराज जी की गवर्नमेंट है, कमलनाथ जी की भी रही, उनके भी कुछ अच्छी चीजें उनके सामने थी जो लाए। लेकिन आपने जो कहा कि जो पॉलिटिकल लोकाचार होता है, सरकार का जो लोकाचार होता है, उसमें कहीं ना कहीं अगर देखते हैं तो शिवराज जी की ये अपनी अदा है, ये उनका स्टाइल है कि वो पब्लिक फ्रेंडली हो जाते हैं। तभी तो वो किसानों, युवाओं के लीडर माने जाते हैं मध्य प्रदेश में, यूं ही नहीं माने जाते। उनका ये स्टाइल है कि कोरोना में भी वो कहीं भी पहुंच गए। आपने मनमोहन सिंह जी का नाम लिया, वो मनमोहन सिंह जी वाकई एक बहुत बड़े इकोनॉमिक्स, लेकिन उनको एक अच्छे आर्थिक सुधारों के लिए देश में जाना जाएगा, लेकिन उनका अपना स्टाइल था कि वो पब्लिक में उतना नहीं थे। लेकिन समय के साथ हमको बदलना होता है, क्योंकि आज हम एडवांस हो चुके हैं, पब्लिक भी एडवांस हो चुकी है, टेक्निकली एडवांस है, और वो चाहती है कि हमारा लीडर हमसे इंटरेक्ट करे, हमारे सामने आए, हमारे पास आए, क्योंकि उसको आगे समय में लीडर को भी इलेक्शन में जाना है। और इलेक्शनिंग का ये फंडा है कि आप जितने ज्यादा लोगों से कनेक्ट होंगे, आप उनको उतना ही इन्फ्लुएंस कर पाएंगे। तो शिवराज में ये अदा है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
बिल्कुल
तो उस अदा का उनको व्यक्तिगत लाभ मिलता है और वो पार्टी को भी लाभ दिलाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल मैं कंक्लूड करूंगा जी, संक्षेप में, बहुत संक्षेप में, बहुत संक्षेप में जी जी
आपको भी एक चीज और याद दिलाता हूं कि ये एक चैलेंज बहुत बड़ा था शिवराज जी के सामने 2020 मार्च में 23 को जब उन्होंने शपथ ली, शपथ लेने के बाद जी 28 सीट्स पर जब congress को एक ऐसा congress ने प्रचार किया था कि कहीं ना किसी गद्दार खुददार वाला एक स्लोगन लाए, और उस स्लोगन से कटकर अपनी इमेज के बलबूते पर इतनी सारी सीटें जिताकर गवर्नमेंट को एस्टैब्लिश करना एक बहुत बड़ा चैलेंज था।
चलिए जी जी जी
और ये कहीं ना कहीं मैं जो कहना चाहता हूं, मेरा जो अपना स्टडी है उसमें शिवराज ही एक ऐसे लीडर हैं जो इस चीज को फुलफिल कर पाए। अदरवाइज मध्य प्रदेश में उस समय बहुत बड़ी समस्या थी वो।
चलिए मैं कंक्लूड इस तरह से करूंगा कि शिवराज एक ऐसे नेता हैं, ऐसा नहीं है कि लोकाचार congress के नेताओं में नहीं है और वो नहीं करते हैं।
जी जी शरद जी,
digvijay सिंह एक ऐसे नेता हैं जो लोकाचार में भी प्रवीण माने गए और पार्टी की जो इनर पॉलिटिक्स होती है उसके भी वो निष्णात और माहिर राजनेता हैं। आ, अंतर है, आ, शिवराज जी अंतर्मुखी हैं, आ, बहुत कम बोलते हैं और शिव digvijay सिंह जी मुखर हैं, बेबाक हैं, खुलकर अपनी बात कहते हैं। आ, पार्टी फोरम पर वो भी शिवराज जी की तरह हैं, बिल्कुल एकदम चुप्पी और बहुत चुप्पी रखते हैं। आ, ये अंतर जरूर है कि शिवराज जी लोकाचार में बहुत प्रवीण है, लेकिन पार्टी के अंदरूनी मंचों पर वो पार्टी के मानुष हो जाते हैं।
उनका प्रिय व्यक्ति भी अगर बलिवेदी पर बलि चढ़ रहा है, माफ कीजिएगा, यहां राजनीतिक बलिवेदी और राजनीतिक बलिदान की बात है, तो वो चुप्पी साधे रहते हैं, वहां वो पार्टी मानुष हो जाते हैं। और सर इसी वजह से वो केंद्रीय नेतृत्व के प्यारे हो जाते हैं कि ये व्यक्ति अपने भी व्यक्ति के लिए चुप्पी साध लेता है, यहां ये संगठन का व्यक्ति हो जाता है।
पार्टी फर्स्ट।
इसके लिए जो, जो बात डॉक्टर वाजपेयी ने जिसकी तरफ इशारा किया कि निर्गुट दल के वो प्रतिनिधिमंडल के प्रतिनिधि हो जाते हैं, जिसकी कीमत भी वो चुकाते हैं कई बार, लेकिन वो मानते हैं कि इस जिम्मेदारी को ऐसे ही निभाना है। इतना जरूर है कि आज मध्य प्रदेश की राजनीति में, और आप इसको और बड़े फलक पर देखें तो बीजेपी की राष्ट्रीय राजनीति में भी शिवराज जी निश्चित तौर पर जो पंज प्यारे या इस तरह की कोई विशेषण में आप देखें तो उसमें शामिल हैं, लेकिन चुनौतियां उनके सामने भी हैं, सीख वो भी रहे हैं। जैसा डॉक्टर वाजपेयी ने कहा, हर खराब अनुभव आपको सिखाता है, आपका सबसे अच्छा मास्टर है। 2018 उनकी स्मृति में रह रह रहकर कौंधता होगा, संगठन के स्तर पर, टिकट वितरण के स्तर पर, मित्र के स्तर पर, अमित्र के स्तर पर, शत्रु के स्तर पर, और निश्चित तौर पर शायद ये शिवराज जी की सबसे बड़ी मदद करेगा 2023 में। हम देखेंगे सर कहाँ जा रहे हैं आप, और हम सभी साथ ही रहेंगे। शुभकामनाएं धनोपिया जी आपको भी, आपकी पार्टी को भी। बहुत धन्यवाद धनोपिया जी, धन्यवाद सत्यप्रकाश जी, धन्यवाद डॉक्टर वाजपेयी।